भजन सहिता अध्याय चालिस मैं धीरच से यहवा की बाट जो हता रहा और उसने मेरी ओर जुक कर मेरी दोहाई सुनी। उसने मुझे सत्यानाश के गड़े और दलदल की कीच में से उबारा और मुझे को चटान पर खड़ा करके मेरे पैरों को दुढ़े किया। और उसने मुझे एक नया गीद सिखाया जो हमारे परमिश्वर की इस तूती का है। बहुत तेरे यह देखकर डरेंगे और यहुवा पर भरोसा रखेंगे। क्या ही धन्य है वह पुरुष जिसने यहुवा पर भरोसा करता है। और अभिमानियों और विध्याओं की और मुढ़ने वालों की मोर मुह न फेरता हो। हे मेरे परमिश्वरी होवा तूने बहुत से काम किये है और आश्चरे कर्म और कलपनाये तू हमारे लिए करता है। वह बहुत सी है। तेरे तुल्य कोई नहीं। मैं तो चाहता हूँ कि खोलकर उनकी चर्चा करू। परंतु उनकी गिंती नहीं हो सकती। मेल बली और अन्न बली से तू प्रसन नहीं होता। तूने मेरे कान खोद कर खोले है। होम बली और पाबली तूने नहीं चाहा। तब मैंने कहा देख मैं आया हूँ क्योंकि पुस्तक में मेरे विशय ऐसा ही लिखा हुआ है। हे मेरे परमिश्वर। मैं तेरी इच्छा प यहोवाई तू इसे जानता है. मैंने तेरा धर्म मनी मन नहीं रखा. मैंने तेरी सच्चाई और तेरे किये हुए उधार की चर्चा किये है. मैंने तेरी करुणा और सत्तता बड़ी सभा से गुपत नहीं रखी. हे यहोवा, तू भी अपनी बड़ी दया मुझ पर से न हटा ले, तेरी करुना और सत्तता से निरंतर मेरी रक्षा होती रहे, क्योंकि मैं अंगिनत बुराईयों से घिरा हुआ हूँ, मेरे अधर्म के कामों ने मुझे आपकड़ा और मैं दुर्ष्टी नहीं उठा सकता, वे किंती में मेरे सिर के बालों से भी अधिक है, इसलिए मेरा रधह तूट गया, हे यहोवा, रुपा करके मुझे छुडा ले, हे यहोवा, मेरी साहता के लिए फुर्ती कर, जो मेरे प्लान की खोज में है, वे सब लज्जित हो, और उनके मुह काले हो, जो मेरी हानी से प्रसन होते है, वे पीछे हटाए और निरादर किये जाए, जो मुझसे आह आह करते है, वे अपनी लज्जा के मारे विस्मित हो, जितने तुझे ढूंडते है, वह सब तेरे कारण हर्शित और आनन्दित हो, जो तेरा किया हुआ उधार चाहते है, वह निरंतर कहते रहे कि यहोव कि बढ़ाई हो, मैं तो दीन और दरिद्री हूँ, तो भी प्रभु मेरी चिंता करता है, तु मेरा सहायक और छुड़ाने वाला है, हे मेरे परमिश्वर विल्लंब न कर.